आज हम अयोध्यासिय उपाध्या हरियोजी की कर्मवीरी स्कविता को देखेंगे प्रस्तोती स्कविता के माध्यम से अयोध्यासिय उपाध्या हरियोजी ने हमें ये बाते बताने की कोशिस किये की मनुश्य अपने जीवन में समस्याओं का सामना करके जो मनुश्य आगे बढ़ता है वो वास्तव में सपलता पाता है अपने जीवन में हमें बहुत संगर्श करना होता है किसी भी काम को छोटा बड़ा न समझ कर उसको पूरा करके हमें अपने लक्ष तक पहुचना होता है और ये बाते जो है प्रस्तुतिस कर्मवीर इस कविता के माद्यम से उन्होंने हमें बताई है जो कर्मवीर पूरुश होते है वो कभी किसी के भरो से नहीं बैटते वो अपने भाग को कभी भागे को दोश नहीं देते कि मेरे नसीब मैं ऐसे होगा वैसे इस प्रकार वो अपने नसीब को दोश नहीं देते बलकि जीत को हासिल करने के पीछे लगे होते है सबसे पहले हम कभीता को देखने से पहले अयोध्यासिय उपाद्या हरियोजी का संग्षित में परिचे देखेंगे एकजाम के दुरुष्टी से एक अंग के लिए इसमें से कभी का जन्म उनकी कावे कृतिया आधी को लेकर एका दुसरा सवाल पूचा जा सकता है तत्पक्चात आपको बड़े सवाल लिखते समय ये कभी के जीवन से समधी दो चार बातों को दवराना है अयोध्यासिय उपाद्या हरियोज हिंदी के एक सू प्रसिद्ध साहित्यकार थे वे हिंदी साहित्य समयलन के सबापती रह चुके है और समयलन दोरा विद्या वाचस्पती की उपादी से सम्मानित किये जा चुके है प्रिय प्रवास हरियोज जी का सबसे प्रसिद्ध और मैतोपूर्ण ग्रंत है यह हिंदी खड़ी बोली का प्रतम महाकाव है और इसे मंगला प्रसाथ पुरसकार प्राप्त हो चुका है मंगला प्रसाथ पुरसकार को लेकर आदि आपको अंडरलेंड करनी है देखिए हरियोद जी ने विविद शैलियों को ग्रहन किया है अयुद्यस ये उपाद्या हरियोद का जन्म 15 अप्रेल 1865 को उत्तर प्रदेश के आजमगड जिले के निजामाबाद नामकस्तान में हुआ उनके पिता का नाम पंडित भोलानात उपाद्याय था उन्होंने सीख धर्म अपना कर अपना नाम भोला सियर रख लिया था इनकी पुर्वजों का मुगल दर्बार में बड़ा सम्मान था इनकी प्रारंबिक शिक्षा निजामाबाद एवं आजमगड में हुई हर्योजी निजामाबाद से मिडिल परिक्षा पास करके करने के पशार कासी के क्विन्स कॉलेज में अंग्रेजी पढ़ने के लिए गए किन्तु सौस्त बिगड जाने के कारण उन्हें कॉलेज छोड़ना पड़ा उन्होंने घर पर ही रहेकर संस्कुरुत उर्दू फार्सी और अंग्रेजी आधी का अध्यान किया और 1884 में निजामाबाद के मिडिल स्कूल में अध्यापक हो गए इसी पत पर कार्य करते हुए उन्होंने नॉर्मल परिक्षा प्रतम स्रेणी में हुश्ति न की इनका व्याह आनंद कुमारे के साथ आनंदी होना चाहिए देखे इधर व्याह आनंदी कुमारे के साथ संपन हुआ सं 889 में हरियोज जी को सरकारी नौकरी मिल गई वे कानुन गो हो गए इस पत से सं 1932 में अवकाश ग्रहन करने के बाद हरियोज जी ने कासी हिंदू विश्व विद्याले के हिंदी विवाग में और वेतनीक शिक्षन के रूप से कई वर्षों तक अध्यापन कारिय किया सन 1941 तक वे इसी पत्पर कारिय करते रहे उसके बाद यह निजामाबाद वापत चले आए इस अध्यापन कारिय से मुक्त होने के बाद हरियोज जी अपनी गाव में रहकर ही साहित सेवा कारिय करते रहे अपनी साहित सेवा के कारण हरियोज जी ने कापी खैते अरजित की हिंदी साहित सम्मेलन ने उन्हें एक बार सम्मेलन का सवापती बनाया और विद्या वाचस्पती की उपादी से सम्मानित किया सन 1945 इमे निजामाबाद में आपका देहाउसान हो गया इनकी रचनाए जो है हरियोज जीने थेट हिंदी का थाट अधखिला फूल हिंदी बाशा और साहित्य का विकास आदी ग्रंत ग्रंतों की भी रचना की किन्टु मूल तहा वे कवी ही थे उनके उलेखनिय ग्रंतों में शामिल है प्रिय प्रवास वैदेही वनवास पारिजात रसकलश चुपति चोपदे चौके चोपदे थेट हिंदी का थाट अधखिला फूल रुकमिनी परिनय हिंदी भाशा और साहित्य का विकास हरियोज जी के कावे में प्राया संपून रस पाये जाते हैं करून रस वियोग रस शुरूंगार और वासल्य रसों की पून रूप से वेंजना हरियोज जी की चंद योजना में प्रियाप्त विविद्धता मिलती है आरंभ में उन्होंने हिंदी के प्राचिन चंद कवित्ध सवेया चप्पय दोहा आदी तता उर्दू के चंदों का प्रियोग किया बाद में उन्होंने इंदरवर्जा, शिखरिनी, मालीनी वसंत तिलका, शारदूल विक्रिडित, मंदा, क्रान्ता, आधी संस्क्रूत के चंदों को भी अपनाया ये कवी जो होते हैं ये कविता में चंद अलंकार आधी का प्रयोग इसलिए करते हैं क्योंकि उसी कविता की सुन्दरता बढ़ती है, जिस प्रकार एक दुलहन सर्श दर्शकर साज सुंगार करती है उसी प्रकार ये चंद और अलंकार कविता को सुन्दर बना देते हैं और हमें पढ़ने में बहुत बहुत रुचि लगतने लगती है अलंकार, रीती कालिन प्रभाव के कारण हरियोजी अलंकार प्रिय है किन्तो उनकी कविता कामिनी अलंकारों से बोझिल नहीं है उनकी कविता में जो भी अलंकार है वे सहज रूप में आ गए है और रस की अभिवेक्ती में सहायक सिद्ध हुए है हर्योजी ने शब्दालंकार और अर्थालंकार दोनों ही को सपलता पूर्वक प्रयोग किया है अनुप्रास, यमक, उप्मा, उत्प्रिक्षा, रूपक उनके प्रियालंकार है इस प्रकार प्रस्तुत इस कविता के माध्यम से उनने जो संदेश हमें दिया है उसके बारे में संक्षित में देखेंगे और अगले क्लास में हम कविता को देखेंगे कावे सार इस प्रकार है देखिए प्रस्तुत कविता में कवी का कहना है कि कर्मवीर वही कहलाता है जो अनेक बादाओं को सामने देख कर भी घवराता नहीं और कितना भी कटिन कार्य हो उकताता नहीं कोई भी कार्य आरम करके बीच में उसे छोड़ता नहीं ये परवतों को काट कर भी सडके बना देते हैं तो मरू भूमी में भी नदिया भा देते हैं ऐसे लोग जब कभी जन्म लेंगे तबी देश एवं समाश की भलाई हो सकेगी कविता की पंक्तिया कर्म करने की प्रेणा देती है और निरंतर अपने कार्य में लगकर उसे पूर्ण करने का संदेश हमें देती है ये कभी ने जो बताया है अयोद्यासिय उपाद्य हरियोजी ने हरियोजी जिस प्रकार बताते हैं कि मनुश्य को अपना कर्म जो है वो साहसे करना चाहिए और हर एक काम ये कर्मवीर जो होते है वो कभी बहाना नहीं बनाते वो कायरता नहीं दिखाते वो खुद भी कटिन से कटिन कार्य को पुरा करते है और दूसरों से भी उसी प्रकार के आस रखते है जीवन एक संगर्श होता है और जीवन में आये हुए कटिन अनुभव हमें इस जंग में जीत किस प्रकार हासिल करनी है ये सिकाते है ये बाते हम प्रस्तति इस कविता के माद्यम से देखेंगे धन्यवाद